सोलन का गंस बजार कभी सोलन की शान हुआ करता था और यहां सबसे ज़ादा प्यापार होता था लेकिन आसकल यहां तहवाजारी गबजा जमा लिया है अगर पहिश्ची के दुकान किराय पर लेकर दुकानों के आगे मंजिल लगाकर दुकानों के आगे करीवन 15 फुट तक स चौपट हो चुका है और उन्हेंने गुहार लगाई है कि वह तेह बजारियों पर सत कारवाही करें और उनके सड़कों से अवैद कबसे को उठाया जाए दुकानदारों ने रोश प्रकट करते हुए कहा कि तेह बजारियों ने उनकी दुकानों के आगे अवैद रूप से जिकर अपनी दुकाने फोल्डिंग बैड़ों पर चला रखी हैं जिसकी वज़े से उनकी दुकानों में कोई ग्राहक नहीं आता और उनका व्यवसाय दिन प्रती दिन चौपट होता जा रहा है उन्होंने कहा कि उन्हें कई बार समझाने का प्रयाश गया लेकिन भव नही परिशित को दुकानों का किराय दे रहे हैं उनका व्यवसाय भी चल सके अवैद रूप से जो है यहाँ पर गाड़िया खड़ी होती है स्कुटर्स वगएरा जिससे की कश्मर को आरे में यहां भी परसानी होती है और बराबर में 24 कंटे ताथ चला रहता है जिससे की दुकान नहीं है वो एक साठ पर करके उनको जो है एक रूप रेखा की जाए कि अपना मंचे लगाए ओनको भी रोजकार मिले हम यहां नहीं कहते हैं यहां पर बहुत दिक्कत हो रही है हमारे को जो रेडी फड़ी वाले हैं यहां मझे वाले हैं वो भी इसिस फूट आगे चलेगे हूँए दुकानु जबकि उनको दुकान ने अलाउट की वी कुमिटि zw verbess नंतरी हमारे तो कस्टमर यहां तक पहूंचता है नहीं है और हमारे क परिवार चलाने के लिए तो मैं प्रसासन से गुजारिस करता हूं कि इस समझे काहल किया जाए ताकि जो अवैद रूप से मंजे फड़िये लगी उसको हटाया जाए दोको जी हमें दो समसे बड़ी समुच्या है बुजार में कि चलने की तुरी दुकान दा रेकी ला कोई गाल काता है जगह तो मंजे लगये पार्किंग लगिए इनकी जब की जगह नहीं है और कमिटिक बोले तो कहते हैं पुलिस को बोलो पुलिस को बोलो को बोलो कहां जाए हमें तो रोटी के मुश्किल होती है पना पना फुटबा लगी हुई है जब कि होते हैं दुगान के बोलो कहां बोले हैं हमारी यही हर जाय की इस बात का जाय हमारे को ने में दिया दाए